हेलो, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। हमारे special session to the point Indian polity में आज हम बात करेंगे उपराष्ट्रपति की, यानी वाइस प्रेसिडेंट की। और वाइस प्रेसिडेंट के बारे में आज हम बात करेंगे उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के बारे में। यानी आज हम आपको बताएँगे कि उपराष्ट्रपति का चुनाव में कौन कौन भागीदार होता है, किसके द्वारा उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है और भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है ये, और समझाने की कोशिश करेंगे वन डे एग्जाम में एग्जामिनर आपसे कैसे क्वेश्चन पूछेगा। हम आपको बता दें, उपराष्ट्रपति का प्रावधान भारतीय संविधान में अमेरिका के संविधान से लिया गया है और यह निहित है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। इसके अलावा भारतीय संविधान के अनुच्छेद छियासठ में यह निहित है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव राज्यसभा व लोकसभा के निर्वाचित व मनोनीत सदस्य द्वारा किया जाएगा। यानी वहीं राष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा लोकसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते थे। इसके उल्ट उपराष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा के और लोकसभा के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य दोनों भाग लेंगे। इसके अलावा वहीं राष्ट्रपति के चुनाव में विधानसभाओं के सदस्य भाग लेते थे। उपराष्ट्रपति के चुनाव में सिर्फ राज्यसभा लोकसभा के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य भाग लेंगे, ना कि विधानसभा के सदस्य। ये निहित है भारतीय संविधान के अनुच्छेद छियासठ में, यानी आर्टिकल 66 में। बात करें एग्जामिनर की, एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? आपका आंसर होगा अमेरिका के संविधान से। वहीं भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के बारे में किस अनुच्छेद में निहित है? आपका आंसर होगा आर्टिकल छियासठ में। इसके अलावा वो आपसे पूछ सकता है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के बारे में भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? वह अनुच्छेद चौवन में, यानी आर्टिकल 54 में, जो कि हमने हमारे कल session to the point Indian polity में आपको बताया था। हमारे आज के सेशन में इतना ही। Thank you.